मिसन चार सौ के लक्ष को प्रात करने के लिए बीजे पी अब लोगसभा चुनाओ की तैयारियों में पूरी तरह से जुट गई है एक इंटर्नल बैठक हाल में हुई थी जिसमें बीजे पी अध्यक्त जेपी नडड़ा ने अपने तमाम महामंत्रियों को बड़े काम सौपे हैं सबसे पहले दूसरी पार्टी से आने वाले नेताओं के लिए भी जौइनिंग कमिटी बनाई गई है और उसके लिए विनोत तावडे को जो की राष्टी महामंत्री है इसका प्रभार दिया गया है इस कमिटी का काम होगा कि दूसरी पार्टी के जो दिगज नेता है जो लगातार चुनाओ जीत रहे हैं और उनकी सीटों पर बीजेपी के पास जिताओं मिदवार नहीं है तो वैसे तमाम दूसरी पार्टी के नेताओं से संपर्ख कर ये कमिटी उनको बीजेपी से जोरने का काम करेगी इसके अलाबा पार्टी ने मैनिफेस्टों के लिए भी कमिटी तै किया है साथी विजन डॉकुमेंट का काम राधा मोहंदास अगरबाल जो की बीजेपी के महमंतरी है उनको सौपा है चुनावी तैयारियों चुनावी प्रचार का काम सुनिल बंसल और तरुन चुक को सौपा गया है तो वहीं दुस्यंत गौतम को बहुत समाज का सम्मेलन करने का काम सौपा गया है और उन्हें ये कहा गया है कि बहुत समाज बीजेपी से जुड़े इसकी तैयारी उन्हें करनी है वो भी अब इस काम में लग रहे हैं कमीटियां अपना काम कर रही है इस बीच कम से कम बीजेपी ने इन कमीटियों के गठन के साथ ये तैय कर दिया है कि 400 का जो उसका आकड़ा है जहां तक वो पहुंचना चाहती है उसके लिए वो किसी भी हद तक यानि की जा सकती है यानि दूसरी पार्टी के नेताओं को भी अपने साथ जोड़ कर वो 400 के लक्ष को प्राप्त करने में उसे कोई संकोच नहीं होगा ये कम से कम बीजेपी ने जो अभी कमीटी का गठन किया है और जो रोड़ मैप तैयार किया है दूसरी पार्टी के वरिष्ट नेताओं को अपने साथ जोड़ने का उससे दिख रहा है उससे तैय होता हुआ दिख रहा है कुल मिलाकर लगातार बैटकों का दोर जारी है लेकिन दूसरी पार्टी से जो जो जोइनिंग के लिए कमीटी बनाई गई है वो बड़ी बात है अभी तक चुनाओं के वक्त अलग-अलग राजियों से नेता सामीर होते थे लेकिन इस पार जोइनिंग कमीटी बनी है जो तमाम दूसरी पार्टी के दिगज नेताओं पे डोरे डालेगी तो ये एक बड़ी ख़वर है और ये दिखाता है कि 400 का लक्ष प्राप्त करने के लिए बीजेपी किसी भी हद तक जा सकती है ताकि 400 का लक्ष तो प्राप्त हो ही 50 फिजदी से ज्यादा वोट का जो लक्ष रखा गया है उसे भी पार्टी प्राप्त कर सके कैमरा मैं अभय के साथ कुमार गौरब निश 24 दिल्ली नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुमिया की कोई खबर मिस ना करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और 24